Good afternoon students. आज हम बात करेंगे that what do you mean by the codominance, okay, कि को डोमिनेंस क्या होती है, ठीक है। इसमें हम बात करेंगे that how you can just determine the blood type और the blood group of a offspring only, okay. कि offspring जो भी आगे जनरेशन आती है, ठीक है, आफ्टर the parents, ठीक है, उनमें उनका जो blood groups हैं वो कैसे कैसे आप डिटरमाइन कर सकते हो, जो डिपेंड करता है किस पे, पेरेंट्स पे, ठीक है, कि पेरेंट्स के जो blood groups हैं उससे जो offspring के आगे blood groups हैं वो कैसे आप डिटर्मिनेशन उस चीज़ की करते हो, ठीक है। So it is given here that सब फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, जो हमारी जो blood groups हैं हम उसको आई से डिनोट करते हैं, ठीक है, और जो ऊपर होते हैं जैसे ए बी ओ, ठीक है, और ए बी एक्सेट्रा जो भी हमारे blood groups हैं, ठीक है, वो उसके बेसिस पे ही चलता है, ठीक है। अब उसमें बोला आई डिनोट्स दी जीन, ठीक है, जो आई है वो हमारा जीन डिनोट करता है, and A is called as the which kind of allele is is that, ठीक है, जैसे कि ए है, बी है, ओ है, ए बी है, कैसा है वो, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको इसको टेबल के साथ बताऊंगी, ठीक है। This is all the theoretical data here, okay, इसको आप रीड कर सकते हो, ठीक है, for more understanding, okay. So this uh, table shows you that the genetic basis of the blood groups in a human population, ठीक है, कि एक, एक ह्यूमन पॉपुलेशन में हम जो जेनेटिकली, ठीक है, जो जीन्स के और एक कंपैरेटिवली जो blood groups हैं हम कैसे उसको डिटरमाइन करते हैं, ठीक है, ओके। सो इसमें first of all it is given here that the allele from one parent, ठीक है, जब भी आप एक एलील मतलब कि जो भी आपका blood group है, ठीक है, हम उसको जैसे एलील के भी फॉर्म में आप देख सकते हो, ठीक है। Allele from one parent suppose कर लो वो उसके मदर है, ठीक है, allele from a parent two suppose कर लो वो उसके फादर हैं, ठीक है। तो ये जो है ये parent one and parent two हैं, ठीक है। जैसे कि आपने देखा होगा कि जब भी नेक्स्ट जनरेशन आती हैं, ठीक है, इंटीमेशंस वगैरह होती है, नेक्स्ट जनरेशन आप offspring से आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। Same as like that here also, if you want to just determine the blood group, जैसे पेरेंट वन है हमारे पास और पेरेंट टू है, ठीक है, पेरेंट वन आपका मदर और पेरेंट टू आपके फादर हैं, ठीक है। Now it is written here that the genotype of the offsprings, ठीक है, कि जीनोटाइप ऑफ the offsprings वो कैसे निकले। Offsprings इसमें बात करें कि जो भी उनके सन है या डॉटर है, ठीक है, जो पर्टिकुलर उन्होंने यूज़ किया है नेम offspring का है, ठीक है। उसके बाद यहाँ लिखा है कि blood types of the offspring, कि जो offspring का जो ब्लड टाइप है वो कैसा होगा, ठीक है। Okay, so first example is here that I A है, आई को उन्होंने जो जीन है उसको उन्होंने ए से डिनोट किया है, ठीक है। उसके बाद है पेरेंट टू का आई ए है, ठीक है, both the terms are same, ठीक है, मीन्स जो blood group है दोनों का वो दोनों का सेम है, जीन भी आपके सेम है, जीन कीप्स ऑन ट्रांसफॉर्मिंग, ठीक है, वो ट्रांसफ़र होता रहता है, ठीक है। और जो ए है वो है आपका blood group, okay. So genotype of the offspring, ठीक है, जो आई आई हमारा लिख दिया, ठीक है, ए ए लिख दिया, जो एलील है जो one kind of a blood group also, ठीक है, blood type of the offspring आपका निकला ए, ठीक है। आई आपने कैंसिल आउट कर क्योंकि वो जीन ही होता है, ठीक है, हमारा blood group आएगा ए, ठीक है।
Next it is here written here I A है अगर मदर का, आई बी है फादर का, ठीक है। तो जो इसका आई ए और आई बी है, ठीक है, आपने दोनों को इसमें आपने लिख दिया, ठीक है, कि आई ए और आई बी, ठीक है, आपने मदर का लिखा और फादर का लिखा, ठीक है। इसमें आप ये चीज़ नोट डाउन कर सकते हो कि ये दोनों के दोनों सेम थे, इसलिए हमने कॉमन चीज़ निकाल ली। इसमें क्या है, आई आई तो आप लिखोगे नहीं, ठीक है, आपने सिर्फ और सिर्फ ब्लड ग्रुप्स निकाल लें, ठीक है। इसमें आप लिख दोगे ए बी है कि जो offspring का जो ब्लड ग्रुप है वो क्या हो गया, ए बी, ठीक है। और इसमें आप ये चीज़ देख सकते हो कि जो मदर फादर, ठीक है, उसके बाद जो जीनोटाइप हमने निकाला आई ए और आई बी, जैसे आपने जस्ट एक क्रॉस कर लिया और आपने ए बी निकाल दिया, ठीक है। थर्ड वन है यहाँ पे आई ए है और क्या है, स्मॉल आई है, स्मॉल आई से उस चीज़ को उन्होंने डिनोट किया है, ठीक है। और इसमें आप ये चीज़ देख सकते हो आई ए और आई, स्मॉल आई लिख दिया, ठीक है, जो उन्होंने फादर से डिनोट किया, ठीक है। और इसका जो offspring का जो ब्लड ग्रुप निकला वो सिर्फ और सिर्फ ए निकला, ठीक है, क्योंकि हमारे पास इसमें कोई भी उन्होंने एलील की फॉर्मेशन नहीं दी है, ठीक है। फोर्थ वन है आई बी और आई ए, ठीक है। हमारे पास जीन है, मैं फिर से आपको ये चीज़ बता रही हूँ कि जीन हमारे पास जो है, जीन है हमारे पास आई बी और आई ए, ठीक है। इसमें क्या है, आई ए और आई बी, ठीक है, और इसका जो ब्लड ग्रुप है वो क्या निकला, ए बी, ठीक है। Same as like that way, क्या पहले ए और बी का जब आपने क्रॉसिंग की तो आपका क्या निकला, ब्लड ग्रुप ए बी, ठीक है। आई बी है, आई बी है, आई बी और आई बी इंटू कर दिया आपने, common term same as like जैसे ए का फॉर्मेशन था और बी का है, ठीक है, इसमें आपने बी निकाला, ठीक है। आपने सिर्फ और सिर्फ इसमें ब्लड ग्रुप्स देखने हैं, आई को कॉमन टर्म जो है उसको आपने निकाल देनी है और सिर्फ जो आपकी क्रॉसिंग होगी वो आपने ब्लड ग्रुप्स निकालने हैं। आई बी आई से किया हमने, ठीक है, आई को आप छोड़ दो क्योंकि इसमें हमने कोई भी एलील नहीं दिया है, पर इसमें हमें एलील दिया है, ब्लड ग्रुप क्या निकला, बी। स्मॉल आई की बात करो, स्मॉल आई जब भी क्रॉसिंग होगी या आपका ब्लड ग्रुप क्या शो करेगा, ओ, ठीक है। मेन चीज़ इसमें ये चीज़ें बताई हुई है कि क्रॉसिंग ओवर जब भी आप देखोगे कि आई ए आई ए हमने दी है, ये सारे के सारे आपको जीन डिनोट कर रहे हैं। ये बात आपने हमेशा ये चीज़ याद रखनी कि जो आई है it denotes the gene, ठीक है, और जो ए ए बी या फिर ओ है, ठीक है, या फिर बी है, कोई भी आप ब्लड ग्रुप ले लो, ये आपका डिनोट करेगा एलील, ठीक है। इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। जब भी आप इसमें क्रॉसिंग करोगे, सिर्फ और सिर्फ आपने आई के जैसे अपने कॉमन टर्म दोनों को क्रॉस कर दिया, निकाल दिया हेयर, और आपको ब्लड ग्रुप चाहिए, ठीक है, blood types of the offspring चाहिए, तो आपने कॉमन टर्म जो आपकी डिफर करेगा दोनों को आपने लिख देना, अगर एक निकलेगा तो आपने एक लिखना है, ठीक है। यहाँ पे आप सिर्फ ए लिखा, यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों के दोनों हेटेरोजाइगस लग रहे हैं, ठीक है, both are different. A B इसमें आ गया ए है, ठीक है, इसमें आपको जो स्मॉल आई उसमें आपको कोई भी डिनोशन नहीं दिया लील की, ठीक है, आपका इसका ए आ गया, ठीक है। और आई आई में जो कॉमन टर्म थी, ठीक है, ए बी आ गया आपका, फिर से ये चीज़ आ गई, ठीक है। और बी आया इसका ब्लड ग्रुप, ठीक है, इसका फिर से आई बी आया, और जो आई है वो डिनोट करता है हमारा ओ ब्लड ग्रुप का, ठीक है। जो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो सारे के सारे ब्लड ग्रुप जो आपके टाइप हैं अवेलेबल होते हैं ह्यूमन बीइंग में, ठीक है, you can just see all types of blood group here only, ठीक है। आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है। It depends upon कि अगर मद अगर फादर का आपका अगर ए है या फिर मदर का बी है, जैसे आप यहाँ देख सकते हो जो ब्लड ग्रुप है वो आपका ए बी ही निकलेगा।
वेदर अगर मदर का ए ब्लड ग्रुप है, फादर का बी ग्रुप है, फिर भी ब्लड ग्रुप क्या निकला आपका, ए बी निकला, ठीक है। डिपेंड करता है कि क्रॉसिंग तो दोनों में ही होनी है, ठीक है। आप पेरेंट्स जब भी आप लेते हो पेरेंट वन और पेरेंट टू की बात कर रहे हो, ठीक है, क्रॉसिंग तो दोनों में ही होगी क्योंकि जो offspring निकलना वो तो दोनों के कॉम्बिनेशन से ही बनेगा, ठीक है। सो क्रॉसिंग जब भी आप करोगे, आप इसमें आप इसके अकॉर्डिंगली आप offspring का जो ब्लड ग्रुप है वो इसके अकॉर्डिंगली ही आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके ब्लड ग्रुप्स थे जिसके हम को डोमिनेंस है, को मीन समथिंग दो, जब भी आपके कुछ दो का कंपैरिजन या दो के मिक्सचर से जो चीज़ बनती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल if I से आप कोई एजुकेशन स्कूल में पढ़ते हो, ठीक है, means girls and boys both study in the same school only, ठीक है। सेम एज लाइक दैट इसमें को डोमिनेंस बोला है, ठीक है। डोमिनेंस का करेक्टर इसमें शो किया है, मीन्स डोमिनेट क्या, दोनों के दोनों आपके डोमिनेशन करेक्टर आपका शो कर रहे हैं। आप इसमें कोई ऐसी करेक्टर तो आपको दिख नहीं रहा जो रिसेसिव है, ठीक है, कि जो रिसेसिव रह गया आगे जनरेशन में नहीं जा पाया, जो offsprings हैं ये भी एक तरह की जनरेशन ही है, ठीक है। पेरेंट वन पेरेंट टू है, offspring निकल रही है, it is the next generation only, ठीक है। So it is just showing you that कि को डोमिनेंस है कि जो भी आपके मदर है या फादर है, ठीक है, उन दोनों का दोनों क्या शो हो रहा है, को डोमिनेंस शो हो रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या इसमें बताया हुआ है कि ये ए है, ये ए बी है और ये ए, ए बी, बी और बी बी ओ है, ठीक है। तो इसमें आपको ये जो शो करा कि तो offsprings हैं वो सारे के सारे क्या हैं, ब्लड ग्रुप्स हैं, ठीक है। तो ये जो इनके अकॉर्डिंगली जो भी आपको शो होना, जो भी ब्लड ग्रुप शो होना है, depends upon the parents only, ठीक है। जो को डोमिनेंस है, अगर पेरेंट का भी अगर ए है, अगर मदर, मदर का जो ए है ब्लड ग्रुप, अगर फादर का क्या है, एक बी ब्लड ग्रुप है, ठीक है। डोमिनेशन करेक्टर क्या है कि वो दोनों के दोनों आपको A B blood group show करवा रहे हैं, ठीक है। मीन्स कोई भी ऐसा करेक्टर नहीं है जो रिसेसिव में है, बोथ आर डोमिनेटिंग करेक्टर, ठीक है। तो दोनों के दोनों क्या है आपके डोमिनेटिंग करेक्टर ही शो करवा रहे हैं, ठीक है। सो इट द कंक्लूजन हमने ये चीज़ निकाली इसके अंदर कि को डोमिनेंस के अंदर मदर और फादर का जो भी ब्लड ग्रुप आप offsprings के अंदर निकलना है, ठीक है, जो भी हम offsprings के अंदर if will just have the blood group, ठीक है, वो क्या है, को डोमिनेंस है, दोनों मदर और फादर के ही डोमिनेटिंग करेक्टर, करेक्टर तो क्या ब्लड जो ग्रुप है उनका वो जगह डोमिनेशन करेक्टर वो शो करते हैं, ठीक है।